Hello everyone, welcome to Kitchen Tips. आज हम लोग समर सीजन स्पेशल रेसिपी बनाने वाले हैं, जिसे aam ka murabba या फिर कच्चे aam ka murabba या फिर इंडियन mango jam भी बोलते हैं। इसे बनाने के लिए हम लोगों ने ली है कैरी, जिसे कच्चा आम भी बोलते हैं। उसी के साथ इलायची और थोड़ी सी शक्कर ली है। मुरब्बा बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग आम के छिलके कुछ इस तरह पीलर से निकाल लेते हैं। आप चाहे तो इसके छिलके रख भी सकते हैं, लेकिन छिलकों की वजह से ये जाम थोड़ा सा कड़वा लगेगा, इसीलिए मैं इसके छिलके निकाल रही हूँ। सारे छिलके निकालने के बाद इस तरह हम लोग इसके तेट भी निकाल लेते हैं। हम लोग ऑलमोस्ट चार aam ka murabba बनाने वाले हैं। आप चाहे तो इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके मिक्सी में इसे पीस भी सकते हैं या फिर मेरी तरह आम का कद्दूकस भी बना सकते हैं। मैं कद्दूकस बना रही हूँ क्योंकि कद्दूकस बनाने से इसका टेस्ट और भी बढ़िया लगेगा। आम की सीड्स, जिसे बीज भी बोलते हैं, वो हम लोग निकाल लेते हैं और उसके बाद आप इसे आसानी से इस तरह कद्दूकस बना सकते हैं।
इसी तरह सारे आम का हम लोग कद्दूकस बना लेते हैं। अगर आप इसे मिक्सी में पीसेंगे तो उसका टेस्ट कुछ अलग आएगा, इसलिए मैं बेटर ऑप्शन दूंगी कि आप इसका कद्दूकस ही बना लीजिए। सारे आम का हम लोगों ने कद्दूकस बना लिया है। चलो अब इलायची का पाउडर बना लेते हैं। एक मैंगो के हिसाब से मैंने एक इलायची ली है। आप इलायची के साथ इसमें केसर भी डाल सकते हैं। इलायची का पाउडर बन चुका है। गैस पे अभी हम लोग एक कंजी गरम करने के लिए रख देते हैं। जैसे ही कंजी हल्की सी गर्म हो जाएगी वैसे ही हम लोगों ने जो कद्दूकस किया हुआ आम है वो इसमें हम लोग धीरे-धीरे करके ऐड करना शुरू कर देते हैं। सारा कद्दूकस किया हुआ आम हम लोग इसमें डाल देते हैं। इसे लो आंच पे हम लोग थोड़ी देर पकने देते हैं। लगभग थर्टी सेकंड के बाद हम लोग इसमें बना हुआ इलायची का पाउडर और उसी के साथ शक्कर ऐड करेंगे। चार आम के लिए मैंने एक कटोरी शक्कर ली है। इन सबको हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप शक्कर की जगह गुड़ या फिर गुड़ का पाउडर भी डाल सकते हैं। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक के थोड़ी देर पकने देते हैं और इसे लो फ्लेम पे ही पकाएंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। देखिए शक्कर कैसे पूरी तरह पिघल चुकी है। जब तक कच्चा आम कम्प्लीटली सॉफ्ट नहीं बन जाता तब तक हम लोग इसे पकाते रहेंगे। इसे हम लोग लो फ्लेम पे ही पकाएंगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। ये पकने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता है। ये ऑलमोस्ट रेडी है। शक्कर जो पूरी तरह पिघल गई थी वो भी आम में किस तरह अच्छे से मिक्स हो चुकी है।
अगर आप गुड़ ले रहे हैं तो गुड़ का कद्दूकस बनाना मत भूलिए और फिर इसे ऐड कीजिए। देखिए इसको कलर भी कितना सुंदर आ चुका है और साथ ही में इसकी खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है। इसे कम्प्लीटली रूम टेम्परेचर पे आने के बाद आप चाहे तो इसे फ्रिज में बहुत लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। कच्चे आम का सीज़न ख़त्म होने के बाद भी आप aam ka murabba एंजॉय कर सकते हैं। आप इसे रोटी ब्रेड के साथ खा सकते हैं। ऐसी और रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching.